तो और मेरे गेमर गैंग के लोगों, कैसे हो सब? आई होप सब मजे कर रहे हो। तो यार दिवाली कैसी बीती आप लोगों की, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। बाकी तो यार मैंने ऐसे फटाकड़े वटाकड़े कोई फोड़े नहीं, और मुझे तो पता है भाई आप लोगों ने दबा के फटाकड़े फोड़े हैं इस बार। मैं भी आप लोगों में से किसी ने यार अपने पड़ोसी के घर में भी रॉकेट लॉन्च कर दिया हो। <laughs> तो जस्ट किडिंग यार, ऐसा कुछ मत करना, हो सकता है नेक्स्ट दिवाली आपके पड़ोसी भी यार रॉकेट लेके बैठे हो। क्या बोल रहा हूँ। तो आपने बुलाया और हम चले आए Your PC Setups का एपिसोड 9 लेके आए। तो स्वागत है आप सभी का Your PC Setups के एपिसोड नंबर 9 में। आज के इस वाले एपिसोड में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं कुछ ओपी सेटअप, कुछ सेटअप्स मुझे पसंद आए, कुछ आप लोग भी पसंद कर लेना। तो जो लोग पहली बार ये वाला वीडियो देख रहे हैं, आपको बता दूं इस वाले सीरीज में मैं आप लोगों का सेटअप अपने चैनल पे दिखाता हूं, मतलब फीचर करता हूं। और अगर आप भी इस वाले सीरीज का हिस्सा बनना चाहते हो, आप मेरे चैनल पे आपका सेटअप फीचर करवाना चाहते हो, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हाउ टू पार्टिसिपेट वाली वीडियो की लिंक मिल जाएगी। अगर अगले एपिसोड में आप अपना सेटअप फीचर करवाना चाहते हो तो कर क्या रहे हो, फटाफट से यार इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो वीडियो की लिंक है उसको फॉलो अप करके आप भी अपना सेटअप फटाफट से हमें मेल कर दो। हो सकता है नेक्स्ट वीडियो में आपका भी सेटअप फीचर हो जाए। But before that, this video is sponsored by prime tech stores dot com. अगर आप एक अनएक्टिवेटेड या फिर क्रैक विंडोज यूज कर रहे थे एंड अपनी विंडोज के लिए की परचेस करना चाहते थे तो आप इस साइट के थ्रू परचेस कर सकते हो। इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी एंड बाई करने के लिए आपको सिंपली बाय इट नाउ के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको मेरा कूपन कोड अप्लाई करना है जो कि है GC20। Coupon code apply करने के बाद आपको इंस्टेंट 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा एंड उसके बाद आप इस की को और भी चीप प्राइसेस पे बाई कर सकते हो। All the links are present in description. So guys, आज के हमारे पहले कंटेस्टेंट है निशंकर देवनाथ भाई। अब इनकी एज है 19 ईयर्स एंड ये रहने वाले हैं भाई त्रिपुरा के एंड ऑक्यूपेशन से ये है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट। तो ये जो आप सेटअप देख पा रहे हो ना, ये एक बजट कैटेगरी का सेटअप है, बट भाई किसी भी एंगल से ये बजट कैटेगरी का सेटअप नहीं लग रहा है। आपको मैं स्पेक्स बताऊंगा ना तो आप भी मुझे यही कहने वाले हो। अब यहाँ पे इनके सेटअप में अगर आप देखोगे ना तो इन्होंने आरजीबी स्ट्रिप्स को यार काफी अच्छी तरह से मतलब ऐड किया है। और उसके बाद इनके सेटअप का जो लुक निखर के आता है ना, वो एकदम मस्त ऐसे मतलब लाइटनिंग वाला सेटअप लगता है। और इनके सेटअप में एक अच्छी चीज लगी कि यार यहाँ पे ये जो माउस पैड यूज कर रहे हैं भाई वो भी आरजीबी वाला यूज कर रहे हैं। तो भाई साहब आरजीबी के यार काफ़ी बड़े फैन लगते हैं मेरी तरह। तो यार इनके सेटअप की बात करूं तो इनके सेटअप में सबसे पहले तो यार केबल मैनेजमेंट आपको थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा, उसके बारे में आगे बात करेंगे। बट उससे पहले बात कर लेते हैं इनके सेटअप के पेरिफेरल्स के बारे में। अब यहाँ पे कीबोर्ड एंड माउस के लिए ये यूज कर रहे हैं कि एंटी स्पोर्ट्स का K M five hundred W keyboard and mouse के लिए यूज कर रहे हैं सेम माउस जो उसके साथ आता है, एंटी स्पोर्ट्स के कॉम्बो में आ जाता है। ये आपको अराउंड 1000 से ग्यारह सौ रुपए में देखने मिल जाता है। स्पीकर में ये यूज कर रहे हैं एक जेब्रोनिक्स का जेब वॉरियर 2.0 स्पीकर, जो कि दो स्पीकर्स का सेट आता है एंड इसमें भी आरजीबी देखने मिल जाती है। तो ओवरऑल यार आरजीबी इन्होंने दबा दबा के ऐड की है अपने सेटअप में। एंड बाकी अगर बात करूं हेडसेट की तो यहाँ पे ये एक रेड गियर का clock wired RGB gaming headphone use कर रहे हैं, जो कि अभी सेल में आपको 700-800 रुपए में मिल रहा था एंड 1000 रुपए के अंदर one of the best gaming headset आप इसको कह सकते हो, काफी बढ़िया हेडसेट है। अब बात कर लेते हैं इनके मॉनिटर की, तो मॉनिटर में ये यूज कर रहे हैं सैमसंग का 22 इंचेस का 75 हर्ट्ज वाला मॉनिटर जो कि काफ़ी बढ़िया मॉनिटर है, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आपको मिल जाता है। तो ओवरऑल इनका सेटअप और पेरिफेरल काफ़ी अच्छा लगा। अब बात कर लेते हैं इनके सिस्टम स्पेक्स की। तो सिस्टम स्पेक्स में ये यूज़ कर रहे हैं एक AMD का Ryzen three thirty two hundred G, जो कि एक APU है, इसमें आपको वेगा 8 देखने मिल जाता है। तो फिलहाल भाई साहब ने कोई ग्राफिक कार्ड ऐड नहीं किया है। अब यहाँ पे ये कूलर के लिए स्टॉक कूलर यूज़ कर रहे हैं। रैम में एट जी बी की यहाँ पे ये कॉर्सेर की रैम यूज़ कर रहे हैं। मदरबोर्ड के लिए MSI का A three twenty pro max motherboard use कर रहे हैं और स्टोरेज के लिए यहाँ पे टू फिफ्टी सिक्स जी बी की भाई साहब ने N V M E S S D add की है। पी एस यू के लिए यहाँ पे यूज कर रहे हैं गीगाबाइट का फोर फिफ्टी वोट का पी एस यू। केस तो आपने देख ही लिया होगा, एंटी स्पोर्ट्स का फाइव इलेवन एम टी यूज कर रहे हैं, जो कि काफी बेहतरीन केस है, मतलब बिल्ड क्वालिटी काफी बढ़िया है। और यहाँ पे आपको आरजीबी फैंस भी देखने मिल जाते हैं। तो ओवरऑल अगर सजेशंस की बात करूं तो मैं यहाँ पे आपको यही कहना चाहूंगा, अगर आपको एपीयू के साथ रहकर अगर थोड़ी अच्छी लेवल की गेमिंग करनी है तो आप आठ जीबी की एक और सिंगल स्टिक ऐड कर लो। सोलह जीबी रैम के बाद भाई आपका एपीयू थोड़ा सा और अच्छा परफॉर्म करेगा और, और आपको थोड़े से ज़्यादा एफपीएस गेम्स में देखने मिल जाएंगे। और अगर फ्यूचर में अगर आपके पास पैसे आते हैं तो भाई आप बत्तीस सौ जी के साथ रहकर आप एक सिक्सटीन फिफ्टी सुपर या फिर आर एक्स फाइव सेवेंटी जैसा कोई जीपीयू ऐड करके आपका जो गेमिंग एक्सपीरियंस है ना उसको नेक्स्ट लेवल पर लेके जा सकते हो। तो निशंकर भाई थैंक यू यार इस सीरीज में पार्टिसिपेट करने के लिए। सो गाइस चलते हैं हमारे दूसरे कंटेस्टेंट की तरफ। अब आज के हमारे जो दूसरे कंटेस्टेंट है वो है राघव भाई। इनकी एज है सोलह साल और ये रहने वाले हैं भाई हरियाणा गुरुग्राम के। ये है ऑक्यूपेशन से एक स्टूडेंट और अभी ये भाई इलेवेंथ क्लास में पढ़ते हैं। तो ओवरऑल यार इनका सेटअप भी आप देखोगे तो काफ़ी बढ़िया लगेगा, मतलब आरजीबी यहाँ पे भी आपको ऐसे निखर के दिख रही है। और इनके जो कैबिनेट का सिलेक्शन है वो मुझे काफ़ी पसंद आया, क्योंकि अंधेरे में देख रहे हो ये कैबिनेट कैसे जगमगा रहा है भाई। बट ओवरऑल जैसा भी लुक है ना यार काफ़ी डिसेंट सा लुक है इस केस का। बजट सेगमेंट का केस है बट फिर भी काफ़ी अच्छा केस है। अब पर्सनली मुझे इनका सेटअप काफ़ी अच्छा लगा, एक बजट कैटेगरी का सेटअप होने के बावजूद भी काफ़ी अच्छा लुक मेंटेन करवा देता है इनका सेटअप। अब बात कर लेते हैं इनके सेटअप के पेरिफेरल्स के बारे में। तो यहाँ पे कीबोर्ड एंड माउस में ये यूज कर रहे हैं एक जेब्रोनिक्स का transformer combo. In short keyboard काफी बढ़िया है, एल्यूमिनियम की बिल्ड देखने मिल जाती है एंड जो माउस है लुक्स वाइज तो काफी डिसेंट है, हालांकि माउस उतना अच्छा नहीं लगा मुझे इस कॉम्बो में। एंड प्राइस को कंसीडर करें तो भाई ठीक ठाक सा कॉम्बो है, कंसीडर कर सकते हो। एंड यहाँ पे ये एक हेडफोन यूज कर रहे हैं, हेडफोन में ये यूज कर रहे हैं बोट का रॉकर फाइव टेन वायरलेस हेडफोन, जो कि ठीक ठाक सा हेडफोन है। बाकी बात करूं उनके स्पीकर की तो यहाँ पे ये लाइव टेक का S P twelve L E D gaming speaker use कर रहे हैं। इसके अंदर भी भाई आरजीबी आपको देखने मिल जाती है। तो यहाँ पे भाई आज के हमारे जितने भी कंटेस्टेंट है यार सभी को ये मुझे लगता है कि यार आरजीबी काफी पसंद है। बाकी मॉनिटर के लिए एक यूज कर रहे हैं एलजी का ट्वेंटी टू इंचेस का मॉनिटर, जो कि सेवेंटी फाइव हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है, आईपीएस पैनल है, एक डिसेंट सा मॉनिटर है, काफी अच्छे डीप ब्लैक्स एंड कॉन्ट्रास्ट यहाँ पे आपको देखने मिल जाता है। तो ओवरऑल गाइज आप लोगों को इनका सेटअप कैसा लग रहा है नीचे कमेंट करके जरूर बताना। अब बात कर लेते हैं इनके सेटअप के सिस्टम स्पेक्स के बारे में। तो यहाँ पे ये एक यूज कर रहे हैं Ryzen three thirty two hundred G। हालांकि जो हमारे पहले कंटेस्टेंट थे वो भी थर्टी टू हंड्रेड जी ही यूज कर रहे थे। तो ये भी एक एपीयू बिल्ड है, इसमें भी आपको सेम वेगा एट देखने मिल जाता है। एंड मदरबोर्ड के लिए एक यूज कर रहे हैं एमएसआई का A three twenty M pro motherboard, same motherboard यहाँ पे भी आपको देखने मिलेगा। स्टोरेज के लिए यहाँ पे ये यूज कर रहे हैं टू फोर्टी जीबी की एस एस डी।
एंड यहाँ पे ये 160 जीबी की हार्ड ड्राइव यूज कर रहे हैं, 7200 आरपीएम वाली काफी पुरानी हार्ड ड्राइव है। पीएसयू के लिए थर्मल टेक का लाइट पीएसयू यूज कर रहे हैं, 450 वोट का पीएसयू है एंड चिप्ट्रॉनिक्स का MX2 RGB केस है जो कि काफी बढ़िया है। तो ओवरऑल गाइस इनका सेटअप मुझे काफी पसंद आया। अब केबल मैनेजमेंट की बात करूँ तो भाई थोड़ा सा अगर आप केबल मैनेजमेंट के ऊपर केस के अंदर और ध्यान दे देते ना, जैसे कि आपने जो यहाँ पे पावर केबल को भाई नीचे से ही निकाल के ऊपर ले जाके आपने प्लग किया उसको, तो ऊपर की तरफ से भी आप उसको डायरेक्ट प्लग कर सकते थे एंड उसके बाद ये केबल भी हाइड हो जाती। तो केबल मैनेजमेंट के ऊपर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। So thank you Raghav bro इस सीरीज में पार्टिसिपेट करने के लिए। सो आज के हमारे जो तीसरे कंटेस्टेंट है ना, ये है अतानु माजी। अब ये रहने वाले हैं भाई दिल्ली से। अब ये इनका जो सेटअप है इसको आप एक बजट कैटेगरी का सेटअप भी कह सकते हो। अब अगर इनके सेटअप में आपने एक चीज नोटिस किया होगा ना, तो भाई ये जो केस है ये सेम वही केस है भाई जो पहले हमारे कंटेस्टेंट यूज कर रहे थे 511 MT। अब इस वाले सेटअप में आपको एक और चीज कॉमन लगने वाली है, वो ये है कि भाई यहाँ पे इन्होंने जो स्पीकर यूज किया है ना, वो भी जेब्रोनिक्स के आरजीबी स्पीकर है, जो कि आपको ऑलरेडी पहले वाले सेटअप में शायद देखने मिला था। तो यार आज का जो सेटअप है ना, ये काफी कॉमन सेटअप हो गया है, मतलब इसमें ज्यादातर चीजें आपको कॉमन देखने मिल रही है। अब बात करें इनके सेटअप के टेबल टॉप की, तो यार इनके सेटअप के टेबल टॉप के ऊपर भी आपको ज्यादा ऐसे फालतू वायर्स वायर्स नजर नहीं आएंगे, काफी क्लीन सेटअप लगेगा इनका आपको। और स्पेस को यार काफी सही तरह से यूटिलाइज किया है, मतलब काफी कम स्पेस है बट फिर भी काफी अच्छे से यूटिलाइज कर रखा है। अब बात कर लेते हैं इनके सेटअप के पेरिफेरल्स के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पे हेडफोन में ये यूज कर रहे हैं एक रेड गियर का कॉस्मो 7.1 RGB हेडफोन, जो कि काफी बढ़िया हेडफोन है। अगर आप दो हजार रुपए में कोई हेडफोन ढूंढ रहे थे तो आप इस वाले हेडफोन को डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हो। 7.1 सराउंड साउंड के साथ आता है, काफी बेहतरीन साउंड क्वालिटी आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा देगा। अब बात करें इनके कीबोर्ड एंड माउस की, तो यहाँ पे ये यूज कर रहे हैं कॉस्मिक बाइट का सीबी जी के सिक्स जीरो का कॉम्बो, जो कि यार कॉम्बो में कीबोर्ड एंड माउस आता है। अब ये एक बजट कैटेगरी का कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो है, ठीक ठाक सी यहाँ पे आपको बिल्ड क्वालिटी देखने मिल जाती है एंड माउस के अंदर आपको डीपीआई का सपोर्ट भी देखने मिल जाता है। नाउ स्पीकर तो मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है भाई, जेब्रोनिक्स का यहाँ पे ये स्पीकर यूज कर रहे हैं जिसमें आपको आरजीबी देखने मिल जाती है। एंड यहाँ पे ये गेमिंग के लिए कंट्रोलर यूज कर रहे हैं जो कि आता है कॉस्मिक बाइट की तरफ से एंड ठीक ठाक सा कंट्रोलर, इसमें भी आपको भाई थोड़े बहुत आरजीबी इफेक्ट्स देखने मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं भाई मेन इनके सिस्टम स्पेक्स के बारे में। अब सिस्टम स्पेक्स की बात करूं तो यहाँ पे ये यूज कर रहे हैं एक Ryzen 7 2700, जो कि एक आठ कोर्स एंड सोलह थ्रेड्स वाला सीपीयू है, काफी बढ़िया सीपीयू है। उसके साथ इन्होंने पेयर किया है एक R X five seventy four GB वाला ग्राफिक कार्ड, जो कि आपको पता ही है कैसा ग्राफिक कार्ड है। एट एट जीबी की टू स्टिक्स यहाँ पे ये रैम यूज कर रहे हैं एक्सपीजी की तरफ से डी सिक्सटी, जो कि क्लॉक्ड है थ्री थाउजेंड मेगाहर्ट्ज। एंड मदरबोर्ड यहाँ पे काफी अच्छा यूज कर रहे हैं एएस रॉक का B four fifty M steel legend, जो कि पर्सनली मुझे काफी अच्छा लगता है। पावर सप्लाई के लिए भाई 550 वोट का पीएसयू यूज कर रहे हैं। स्टोरेज के लिए वन टीबी की हार्ड ड्राइव एंड 240 जीबी की किंगस्टन की एसएसडी यूज कर रहे हैं। एंड केबल मैनेजमेंट की बात करूं तो पीछे की तरफ भी भाई काफी अच्छे से केबल मैनेजमेंट कर रखा है भाई ने। एंड केस के अंदर भी ठीक ठाक सा केबल मैनेजमेंट आपको देखने मिल जाएगा, यानी कि आपको ज्यादा वायर्स इधर उधर नजर नहीं आने वाले हैं। सो गाइस आज के हमारे चौथे कंटेस्टेंट है नाइल हुसैन भाई। अब ये इनकी एज है 32 इयर्स, ये रहने वाले हैं तेलंगाना हैदराबाद से एंड ऑक्यूपेशन से है एक ईआरपी सपोर्ट एजेंट। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं इनके सेटअप के पेरिफेरल्स के बारे में। तो यहाँ पे ये कीबोर्ड में यूज कर रहे हैं जेब्रोनिक्स का मैक्स प्लस कीबोर्ड एंड माउस में यूज कर रहे हैं भाई रेजर का बेसिलिस्क माउस जो कि आता है 16,000 तक की डीपीआई सपोर्ट के साथ, तो काफी बेहतरीन कीबोर्ड एंड माउस है। एंड हेडफोन के लिए ये एक यूज कर रहे हैं कॉस्मिक बाइट का Z four thousand gaming headphone. System specs की बात करूं तो यहाँ पे ये यूज कर रहे हैं एक Ryzen three thirty three hundred X जो कि 4 कोर्स एंड 8 थ्रेड्स के साथ आता है। एनवीडिया का भाई R T X twenty sixty use कर रहे हैं, सिक्स जी बी वाला वेरिएंट, एट जी बी का यहाँ पे इन्होंने रैम लगा रखा है थर्टी टू मेगाहर्ट्ज के साथ एंड ए थ्री ट्वेंटी मदरबोर्ड लगा रखा है। तो यहाँ पे ये ए थ्री ट्वेंटी वाला समझ में नहीं आया मुझे चॉइस इनका। एस एस डी बाकी स्टोरेज के लिए वन टी बी की हार्ड ड्राइव सीगेट की तरफ से है, डब्ल्यू डी की M dot two S S D use कर रहे हैं जो कि वन ट्वेंटी जी बी की है। पी एस यू के लिए फोर फिफ्टी वोट का पी एस यू यूज करते हैं, गीगाबाइट की तरफ से 80 प्लस ब्रॉन्ज रेटिंग के साथ आता है। एंड ओवरऑल बात करूं उनके कैबिनेट की तो एंटी स्पोर्ट्स का वन ट्वेंटी जी यूज कर रहे हैं, जिसके साथ भाई मैंने ऑलरेडी 3-4 बिल्ड कर रखे हैं। तो ओवरऑल एक बजट कैटेगरी का केस है जो कि दो हजार रुपए में आपको देखने मिल जाता है। अब कुछ पर्सनल सजेशंस की बात करूं तो यहाँ पे मुझे भाई एक चीज समझ में नहीं आई यार, इन्होंने ग्राफिक कार्ड के ऊपर अच्छे खासे पैसे इन्वेस्ट किए, मतलब ओवरऑल सिस्टम के लिए अच्छे खासे पैसे इन्वेस्ट किए हैं, बट मदरबोर्ड यार ए थ्री ट्वेंटी ले लिया, मतलब पच्चीस तीस हजार का जीपीयू है यार, एटलीस्ट एक बी फोर फिफ्टी ले लेते तो फ्यूचर में अगर आप प्रोसेसर अपग्रेड करना चाहते तो कर सकते थे। बाकी मॉनिटर के लिए यहाँ पे एक सैमसंग का मॉनिटर यूज कर रहे हैं जो कि आईपीएस पैनल है 22 इंचेस वाला, तो काफी डिसेंट स्पेक्स है इनके। अभी इस स्पेक्स को तो भाई बजट कैटेगरी में बिल्कुल भी इंक्लूड नहीं करूंगा मैं। तो बस गाइस ये थे हमारे लास्ट कंटेस्टेंट। तो थैंक यू नाइल भाई इस सीरीज में पार्टिसिपेट करने के लिए। सो भाई लोग शुक्रिया इस वाले एपिसोड में पार्टिसिपेट करने के लिए, और मैं आशा करता हूं कि अगले एपिसोड में भी काफी सारी एंट्रीज आएंगी और आपका भी सेटअप हमारे चैनल पे फीचर होगा। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। तो मैं भी एक मिलूंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही धमाकेदार पटाखों के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।